हेलो फ्रेंड्स, आज का अपना टॉपिक है giardia. giardia से संबंधित कौन से प्रश्न पिछले पाँच छः सालों में पूछे गए हैं, पहले मैं आपको वो बता देती हूँ। giardia का स्ट्रक्चर पूछा गया है, लेबल डायग्राम। giardia के सिस्ट के बारे में पूछा गया है, giardia का कॉमन नेम और giardia के उपचार के लिए जो दवाइयाँ काम में ली जाती हैं, ट्रीटमेंट, ये प्रश्न जो है आपको पिछले पाँच सालों में पूछे गए हैं। ठीक है, तो हम शुरुआत और इसका कॉमन नेम, ठीक है, तो हम शुरुआत करते हैं giardia के क्लासिफिकेशन से। यहाँ हम लेते हैं giardia. तो सबसे पहले हम लेते हैं इसका कॉमन नेम क्या है। giardia का कॉमन नेम है grand old man of intestine, आंत्र का ऋषि। आंत्र का ऋषि क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि जो है हम इसे दो तरह से याद रख सकते हैं। ऋषि मुनि के क्या पाई जाती है? खूब लंबी लंबी दाढ़ी पाई जाती है। तो यहाँ आप देखो इसके अंदर जो है चार जोड़ी फ्लैजिला हैं। चार जोड़ी क्या है? Flagella. Anterior lateral flagella, posterior side में लेटरल फ्लैजिला, ये वेंट्रल में एक जोड़ी फ्लैजिला और कॉडल, कॉडल में एक जोड़ी फ्लैजिला। ठीक है, तो इन फ्लैजिला के कारण हम जो, जो है ऋषि याद रख सकते हैं। दूसरा, ऋषि मुनि जैसे पहले टाइम पर गुफाओं में रहते थे, तो ये जो ऋषि है यानी आंत्र का ऋषि है, इसकी गुफा यानी इसका निवास स्थान क्या है? आंत्र। स्मॉल इंटेस्टाइन के अग्र वाले भाग में रहना ये ज़्यादा पसंद करते हैं, तो इसका निवास स्थान क्या है? आंत्र, स्मॉल इंटेस्टाइन। और इसकी खोज भी जो है 1681 में ल्यूवेनहुक ने इसको खोज लिया था। 1681 यानी इतना पुराना इसको खोज लिया था। और संभवतः यह पहला ज्ञात आंत्र परजीवी है, पहला ज्ञात आंत्र परजीवी। तो ये कुछ रीज़न है जिन रीज़न के कारण इसको, इसका कॉमन नेम क्या है? Grand old man of intestine, संभवतः पहला ज्ञात अंतः परजीवी। ठीक है, आंत्र परजीवी, आंत्र का परजीवी। और ये दाढ़ी का पाया जाना, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर रहना, तो इन चीज़ों के और कई फ्लैजिला का पाया जाना, इन चीज़ों के कारण इसका नाम क्या है? Grand old man of intestine. अब हम लेते हैं इसका क्लासिफिकेशन।
फाइलम प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ यानी unicellular and eukaryotic animal. Sub phylum Sarcomastigophora. Sarco मतलब या तो स्यूडोपोडिया है लोकोमोशन के लिए या फ्लैजिला, मैस्टिगो मतलब फ्लैजिला है लोकोमोशन के लिए। इसके अंदर फ्लैजिला है तो क्लास क्या हो गई? मैस्टिगोफोरा। मैस्टिगोफोरा में भी जू मैस्टिगोफोरा क्योंकि इसके अंदर क्रोमोप्लास्ट नहीं पाया जाता है, ठीक है। डिप्लोमोनेडिडा, डिप्लो मतलब दो, तो दो केंद्रक पाए जाते हैं और प्रत्येक केंद्रक के साथ में चार फ्लैजिला जुड़े हैं। दो केंद्रक प्रेजेंट हैं, प्रत्येक केंद्रक के साथ में चार फ्लैजिला जुड़े हैं। जीनस है giardia. हम फटाफट इसकी वापस रिवीजन कर लेते हैं। Phylum Protozoa, sub phylum Sarcomastigophora, class Mastigophora, sub class Zoomastigophora, order Diplomonadida and genus Giardia. यहाँ हम स्टडी करेंगे giardia लैम्बिलिया की। तो कॉमन नेम क्या बताया? Grand old man of intestine. 1681 में ल्यूवेनहुक ने इसे खोज लिया था। संभवतः यह पहला ज्ञात आंत्र परजीवी है। डिस्ट्रीब्यूशन और हैबिटाट में हमने जो हाईलाइट की है चीज़ वो है रूस में जाने वाले, रूस में इसे क्या कहा जाता है? ट्रैवलर्स डिजीज। इसके कारण ट्रैवलर्स डिजीज होती है, सैलानी रोग। और अमेरिका में इसे कहा जाता है हाइकर्स डायरिया, यानी पदयात्रियों का अतिसार होता है इसके कारण। ट्रैवलर्स डिजीज और हाइकर्स डायरिया, यहाँ दोनों चीज़ें देखो किससे संबंधित हैं? पैदल चलने वालों से या यात्रा करने वालों से। तो हम इसको इस तरह से भी याद रख सकते हैं। ऋषि मुनि पहले के टाइम पर क्या करते थे? ज़्यादातर दूर दूर तक पैदल यात्रा ही करते थे, है ना। ऋषि मुनि दूर दूर तक पैदल यात्रा करते थे। तो रूस में पहुंच गया कोई ऋषि तो ट्रैवलर्स डिजीज। अमेरिका में पद यात्रियों का अतिसार इसके कारण होता है, तो ये हमें याद रखना है। फिर हम लेते हैं क्या स्मॉल इंटेस्टाइन के ऊपरी हिस्से में रहना पसंद करता है, कभी-कभी बाइल डक्ट में यानी पित्तवाहिनी में पहुंच जाता है। सभी उम्र के लोगों में मिलता है, परंतु बच्चों में अधिक पाया जाता है। बच्चों में अधिक क्यों पाया जाता है? क्योंकि बच्चे जो है वो मिट्टी में खेलते हैं। बच्चे मिट्टी में खेलने के बाद में अपना खुद की साफ सफाई का इतना ध्यान नहीं रख पाते और वो मिट्टी का जो हाथ है उसे मुंह में ले जाते हैं, है ना। और छोटे बच्चे तो मिट्टी खाते भी हैं। और इसका जो संक्रमण है वो इसके सिस्ट के द्वारा होता है और ये सिस्ट जो है ये मिट्टी में हो अगर तो बच्चे में ये सिस्ट प्रवेश कर सकते हैं, इसीलिए बच्चों में ये अत्यधिक पाया जाता है।
इसके अलावा यह कभी-कभी बंदर, कुत्ते और बिल्लियों में भी पाया जाता है। अब हम लेते हैं इसका जनरल स्ट्रक्चर। यह इसमें बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाती है। ये देखो आप, ये एनिमल इस विशेष अक्ष से अगर इसको काटें, एक पर्टिकुलर अक्ष से इसको काटें तो इसे दो बराबर भागों में बांटा जा सकता है। तो इसमें बाइलेटरल सिमेट्री यानी द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है। इसकी साइज कितनी है? आठ से चौदह म्यू, लंबाई और चौड़ाई पाँच से बारह म्यू। शेप कैसी है? टेनिस के रैकेट के ऊपरी हिस्से के समान, ये इस तरह से है ना, लेकिन चपटा नहीं है, चपटा नहीं है, नाश, उल्टी नाशपाती के आकार का होता है। इसके आगे की साइड में अग्र हिस्से में चूषण पट्टी पाई जाती है जो एक ढलान युक्त होती है। यहाँ पर ये सकिंग डिस्क है आगे वाली साइड में। जैसा अभी बताया था इसमें दो केंद्रक हैं, ये एक केंद्रक और ये दूसरा केंद्रक है ना। और केंद्रक कहाँ, केंद्रक से यहाँ पर जुड़ा हुआ है क्या? राइजोप्लास्ट। ये केंद्रक से थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो बेसल ग्रेन्यूल तक जुड़ा है। बेसल ग्रेन्यूल वो भाग होता है जहाँ से फ्लैजिला निकल रहा है। तो ये यहाँ बेसल ग्रेन्यूल है, यहाँ से छोटा सा फ्लैजिला निकल करके एक तो ये न्यूक्लियस तक जा रहा है। इसके अलावा प्रत्येक न्यूक्लियस से चार फ्लैजिला जुड़े रहते हैं, एक एंटीरियर में लेटरल साइड में, दूसरा पोस्टीरियर में लेटरल साइड में, तीसरा वेंट्रल अधर फ्लैजिला है और चौथे कॉडल फ्लैजिला है। और ये एक्सोस्टाइल, एक्सोस्टाइल जो ये छड़ जैसी संरचना है जो इसको थोड़ी शेप देती है। पैराबेसल बॉडी यानी ये वो पार्ट है जहाँ से ये वेंट्रल फ्लैजिला और कॉडल फ्लैजिला निकलते हैं। तो ये होगा इसका डायग्राम। डायग्राम ही, लेबल डायग्राम ही जनरली पूछा जाता है। अब हम इसकी यहाँ थ्योरी भी ले लेते हैं। यहाँ पर शेप जैसे बताया टेनिस के रैकेट के ऊपरी हिस्से के समान होती है, चपटा नहीं होता, उल्टी नाशपाती के आकार का होता है। आगे वाले भाग में ढलान युक्त सकिंग डिस्क पाया जाता है। दो केंद्रक होते हैं, प्रत्येक केंद्रक के साथ में चार फ्लैजिला जुड़े होते हैं। दोनों केंद्रकों के बीच दो दंड समान संरचनाएं एक्सोस्टाइल पाई जाती है। दोनों केंद्रकों के मध्य बड़े एंडोस्टोम, एंडोसोम पाए जाते हैं। ये हो गई इसकी संरचना, ये डायग्राम हो गया, लेबल डायग्राम इसका। फिर हम लेते हैं, यहाँ आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो आराम से। फिर हम लेते हैं इसकी लाइफ साइकिल। अभी हमने क्या पढ़ा, इसमें बायलेटरल सिमेट्री पाई जाती है, तो जनरली इसके अंदर जो डिवीजन होता है वो है binary fission, longitudinal binary fission. कभी-कभी ये मल्टीपल फीजन भी शो करता है और बीच-बीच में सिस्ट भी बनाता है।
सिस्ट जो है ये ही इसका संक्रमण अवस्था होती है, ठीक है। सिस्ट मिट्टी में होते हैं और वहाँ से जो है मनुष्य में डायरेक्ट ओरल के द्वारा पहुँचते हैं। अब सिस्ट का डायग्राम और सिस्ट का डिस्क्रिप्शन भी पूछा गया है। आप यहाँ देखो, सिस्ट जहाँ शब्द आता है मतलब उस टाइम पर ये जो एनिमल है इसके फ्लैजिला गिर जाते हैं, ये खाना खाना बंद कर देता है, साइज में छोटा हो जाता है और अपने बाहर एक मोटी परत बना लेता है जिसको कहते हैं सिस्ट वॉल। और अंदर देखो आप, इस सिस्ट में कितने न्यूक्लियस हैं? चार न्यूक्लियस हैं। कितने हैं? चार न्यूक्लियस। और शेप कैसी है? अंडाकार। तो ये सिस्ट का डायग्राम देख लें आप। अब हम लेते हैं इसमें सिस्ट अंडाकार होती है और मोटी भित्ति वाली होती है, लंबाई आठ से चौदह म्यू। मेच्योर जो सिस्ट है उसके अंदर चार न्यूक्लियस पाए जाते हैं। ये डायग्राम शो किया गया है कि यह हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन की अंदर वाली वॉल है जिसमें एपिथेलियल सेल्स हैं, तो एपिथेलियल सेल्स ऑफ इंटेस्टाइन, और यह giardia इसके साथ सकिंग डिस्क के द्वारा चिपके हुए हैं, ठीक है। तो ये डायग्राम इस चीज़ को शो कर रहा है कि giardia स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर की जो वॉल है उसके एपिथेलियल सेल से सकिंग डिस्क की सहायता से चिपके हुए हैं। अब स्मॉल इंटेस्टाइन का मेन काम होता है पचित भोजन का अवशोषण करना, digestion of absorption of digested food. तो अब, अब उस स्थान पर जहाँ से जो है डाइजेस्टेड फूड का एब्जॉर्प्शन होना था, अब यहाँ पर giardia आकर चिपक गए सकिंग डिस्क की सहायता से, है ना। तो इसका मतलब इन्होंने ये अवशोषण वाले एरिया को ब्लॉक कर दिया, अवशोषण वाले एरिया को ब्लॉक कर दिया तो पचित भोजन का अवशोषण रुक गया। और ख़ास तौर से किसका अवशोषण? वसा का, फैट का अवशोषण रुक जाता है। फैट का अवशोषण रुकने के कारण जो फैट डिसॉल्व्ड विटामिन्स होते हैं, कौन कौन से होते हैं? Vitamin A, D, E and K, क्योंकि बी और सी जो है ये वाटर सोल्यूबल विटामिन है, तो इनके अलावा कौन से हो गए? ए, डी, ई और के, जो फैट सोल्यूबल विटामिन्स हैं। तो ये फैट सोल्यूबल विटामिन्स भी एब्जॉर्ब नहीं हो पाएंगे इन giardia के कारण। फैट एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहा है और फैट सोल्यूबल विटामिन्स भी एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहे हैं। तो इसका परिणाम क्या होगा? शरीर में इनकी कमी हो जाएगी इन पर्टिकुलर विटामिन्स की, और फैट की कमी हो जाएगी, जिसके कारण रोगी को दस्त की शिकायत रहती है और दस्त के साथ पीला म्यूकस निकलता है। अब हम लेते हैं इसका सिम्टम।
जब हमारी आंत्र में कोई अंतः परजीवी है तो स्वाभाविक है इसके सिम्टम क्या होंगे? पेट में दर्द होगा, भूख नहीं लगेगी, सिर में दर्द होगा क्योंकि खाना नहीं खा पा रहे हैं या एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहे हैं, उदास रहेगा व्यक्ति और कभी दस्त और कभी कब्ज की शिकायत रहेगी। और कभी कभी giardia के कारण एलर्जिक डर्मेटाइटिस हो सकता है, यानी त्वचा रोग, ठीक है, क्योंकि वसा क्या करती है, चिकना रखती है ना त्वचा को, तो कभी कभी जो है उसकी कमी होगी, उसकी कमी होगी giardia के कारण, और ये फैट सोल्यूबल विटामिन्स की कमी होगी, उसके कारण एलर्जिक डर्मेटाइटिस यानी त्वचा रोग भी हो सकता है, और वजन कम होगा क्योंकि खाना नहीं खा पा रहा है, पेट में दर्द रह रहा है, उदास रह रहा है, तो स्वाभाविक है वजन कम होगा। मोड ऑफ इन्फेक्शन भी पूछा गया है एग्जाम में, तो अगर एक नंबर का पूछा है तो हम केवल बता देंगे मल मुख मार्ग, यानी यदि इस प्रकार का मल जिसके अंदर giardia के सिस्ट है और यह मुख में चला जाता है, ठीक है, तो इससे क्या होगा, इसे क्या कहेंगे, मल मुख मार्ग, फीकल ओरल रूट, यही एक माध्यम है क्योंकि इसका कोई वाहक नहीं है, मध्यस्थ वाहक नहीं है। गंदा भोजन खाने से, गंदा हम कहेंगे संदूषित, ठीक है, जिसमें इसके सिस्ट हैं, साफ सफाई नहीं रखने से giardia के सिस्ट शरीर में पहुंच सकते हैं। तभी हमने शुरू में क्या कहा था, बच्चों में कॉमन है क्योंकि बच्चे मिट्टी में खेलते हैं, छोटे बच्चे मिट्टी में खेलते हैं, मिट्टी में खेलने के बाद में वो हाथ वगैरह ढंग से धोते नहीं हैं। अगर बाई चांस उस मिट्टी के अंदर, उस मिट्टी के अंदर इसके सिस्ट हैं giardia के, तो वो शरीर में पहुंचने की संभावना बढ़ जाती है। डायग्नोसिस कैसे करेंगे? डायग्नोसिस के लिए क्या है, मल की जांच की जाती है। तो यदि मल में giardia के सिस्ट हैं या मृत वयस्क उपस्थित हैं, इसका मतलब व्यक्ति जो है ये giardia से संक्रमित है। लेकिन सिस्ट अनियमित रूप से बनाई जाती हैं, रूटीन नहीं है, सिस्ट कभी बनते हैं कभी नहीं बनते हैं, क्योंकि जनरली तो बाइनरी फिजन हो रहा है, है ना, तो इसीलिए हो सकता है कि कभी-कभी इस परीक्षण की निगेटिव जांच आए। तो अगर ऐसी शिकायत लगातार रह रही है तो दो तीन दिन तक और, यानी कंटिन्यू कुछ दिनों तक मल की जांच करानी चाहिए। तो उससे संभावना होती है कि कभी तो सिस्ट फॉर्म होंगे और सिस्ट जो है उसमें दिखाई देने की संभावना बढ़ती है। अब सावधानी क्या बरतें, क्योंकि इसका माध्यम क्या है, ओरल, ओरल रूट के द्वारा। यदि सिस्ट ओरल रूट के द्वारा पहुंच गए, है ना, तो और ये कहाँ मिलेंगे, मिट्टी में है, तो मिट्टी या पानी, तो खाने व पानी की वस्तुओं में किसी भी प्रकार मल का अंश नहीं मिलना चाहिए। कच्ची सब्जी और फल यदि खा रहे हैं भाई सब्जियां और फल मिट्टी से ही मिल रही हैं जैसे, तो यदि ये खा रहे हैं तो इनको खाने से पहले लाल दवा से धो लें या सिरका से धो लें और व्यक्तिगत सफाई का ध्यान रखना चाहिए। अब हम लेते हैं ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट में केमिकल्स क्या हैं? मलेरिया के उपचार में काम में लेने वाली दवाई क्लोरोक्विन, अमीबायोसिस के काम में लेने वाला कंपाउंड मेट्रोनिडेजोल, ये ले सकते हैं। इसके अलावा फैनकोन, टिनी, टिनीडेजोल नामक कंपाउंड जैसे ट्राइडेजोल है, टिनिबा है, एनिडेजोल है, इनको भी ट्रीटमेंट के लिए काम में लिया जा सकता है। That's all about the topic. Thank you.